Hello guys, welcome to Towards Success. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं मोस्ट Important Current Affairs जो कि 7 दिसंबर के होंगे। इसमें आपको सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड हैं, साथ ही हम स्टैटिक पोर्शन भी हम इसमें डिस्कस करते चले जो भी उस क्वेश्चन से रिलेटेड ज़रूरी होंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्टार्ट करेंगे डेज से। 7 दिसंबर इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे मनाया जाता है। इसे 1996 में यूनाइटेड नेशंस के द्वारा इसे प्रोक्लेम करा गया था, जो कि असली में इसे 1994 से मनाना हम सेलिब्रेट करना स्टार्ट करे थे और इस साल इसकी फिफ्टियथ एनिवर्सरी हम मना रहे हैं। किसकी? इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे की। आगे बढ़ते हैं। आज ही के दिन आर्म फोर्सेस फ्लैग डे भी मनाया जाता है। कब से? 1949 से मनाया जाता है इसे, और throughout the country to honour the martyrs and the man in uniform, उनको ऑनर करते हुए हम ये डे को मनाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कुछ प्रीवियस डेज जो दिसंबर में हम मना चुके हैं। फर्स्ट दिसंबर को हमने मनाया वर्ल्ड्स एड्स डे। सेकेंड दिसंबर को हमने क्या मनाया? नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे। उसी सेकेंड दिसंबर को हमने एक और चीज़ मनाई, क्या था वो? International day for the abolition of slavery. Second दिसंबर को ही हमने वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया। थर्ड दिसंबर को हमने world day of the handicapped और international day of person with disabilities, जिस पर्सन्स को डिसेबिलिटी है या हैंडीकैप है उनके लिए ये दिन सम्मानित किया गया। फोर्थ दिसंबर को हम मनाते हैं इंडियन नेवी डे। फिफ्थ दिसंबर को इंटरनेशनल वॉलंटियर डे मनाया गया। फिफ्थ दिसंबर को ही हमने वर्ल्ड सॉइल डे मनाया। सिक्स दिसंबर को बी आर अंबेडकर की डेथ एनिवर्सरी मनाई। सेवन दिसंबर को हमने international civil aviation day and arm forces, जैसे कि आप पढ़ चुके हैं, इसे मनाया जाता है। अभी जैसे कि मैंने आपको पढ़ाया वर्ल्ड सॉइल डे कब ऑब्जर्व करते हैं हम, that is on 5 December. Next question है हमारा, which bank won the bankers bank of the year award? किस बैंक ने banker bank of the year का पुरस्कार जीता है? आंसर हमारा केनरा बैंक होगा। अब कुछ इसके बारे में जान लेंगे। Canara Bank has been named bankers bank of the year. Canara Bank को इस नाम से सम्मानित कहाँ किया गया? ग्लोबल Banking समिट में करा गया, जो कि लंदन में हुई थी, और किसके द्वारा? एल वी प्रभाकर, जो कि इसके एम डी एंड सी ई ओ हैं, उन्हें रिसीव कराया गया ये अवार्ड। इसका केनरा बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु, इंडिया में है। फाउंड कब करा गया था इसे? 1 जुलाई 1906 में इसे फाउंड किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Kumbhal Sundar Rao passes away belongs to which profession? तो वो आर्टिस्ट थे। अब इनके बारे में कुछ जान लेंगे हम। ये एक वेल नोन आर्टिस्ट है, किसके लिए? यक्षांगना और तलम डाले को ये परफॉर्म करते थे। ये देख सकते हैं आप, इनका आभूषण इस तरह से ये पहनते थे, इस तरह से ये परफॉर्म करते थे। तो ये पास अवे हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे मार्क कर ले। सिटी ऑफ जॉय के author passes away, what was his और हर नेम? तो सिटी ऑफ जॉय लेखक का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? आंसर हमारा डोमिनिक्यू लैपरी था। अब इनके बारे में थोड़ा जान लेंगे। डोमिनिक्यू लैपरी एक बेस्ट सेलिंग फ्रेंच ऑथर थे जो कि इंडिया में जाने जाते थे अपनी एक फेमस बुक के द्वारा। क्या नाम था उसका? The city of Joy. इनकी एज क्या थी? 91 थी। Question, where was the world's first real time gold ATM installed? दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम कहाँ स्थापित किया गया है? हैदराबाद। ये देख सकते हैं आप रियल टाइम गोल्ड एटीएम किस तरह से दिखता है। अब कुछ इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानेंगे। पहली बात, ये गोल्ड एटीएम किस तरह से वर्क करता है इसके बारे में हम जानेंगे। The gold ATM works like any other ATM, ये दूसरों एटीएम के जैसे ही काम करता है, ये कंपनी ने कहा है। और one needs to swipe the credit and debit card. आपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड के जैसे आपको इसको स्वाइप करना होगा और ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा कि किस टाइप का गोल्ड आप बाय करना चाहते हैं। तो अपनी प्राइस के अकॉर्डिंग जो भी उस गोल्ड को वर्थ कर रहा है उसे आप बाय कर सकते हैं। ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये एटीएम, अ, किस कंपनी के द्वारा इंस्टॉल्ड किया गया है? Gold Shikha private limited in alliance with the startup open cube technologies private limited के द्वारा ये किया गया है। ये कितना केजी स्टोर कर लेता है एटीएम, कितना केजी स्टोर कर सकता है गोल्ड? तो 5 केजी ये स्टोर कर सकता है गोल्ड, ठीक है। और इसमें ऑप्शंस कितने दिखाएँगे आपको? टोटल 8 दिखाएँगे कि कितने मतलब ग्राम्स का आप गोल्ड खरीद सकते हैं, कहाँ से कहाँ तक का होगा, दैट इज़ 0.5 से 100 ग्राम तक का इसका क्वांटिटी आपको दिखाया जाएगा छः आठ ऑप्शंस में, जो कि आप उसमें से खरीद सकते हैं। The Sangam exercise organise between the navy of India and which country in December 2022? Sangam अभ्यास दिसंबर 2022 में भारत की नौसेना और किस देश के बीच आयोजित किया गया है? आंसर हमारा होगा अमेरिका। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेंगे।
ये सेवेंथ एडिशन था। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है ये कौन सा एडिशन था? सेवेंथ एडिशन था। और इसका फर्स्ट एडिशन कब हुआ है? 1994 में हुआ है। और ये एक्सरसाइज कहाँ परफॉर्म करी गई? गोवा में परफॉर्म करी गई। तीन क्वेश्चन आपका ऐसे बन सकता है कि पहला एडिशन कब हुआ था आपका, अभी फ़िलहाल में जो अभी रिसेंट दिसंबर 2022 का एडिशन कहाँ पर हुआ था, सॉरी कौन सा एडिशन हुआ था एंड ये कहाँ पर परफॉर्म हुआ है, दैट इज़ गोवा में हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the most expensive city in the world. Most important question है ये, दैट इज़ न्यूयॉर्क। अब इसके बारे में कुछ जान लेंगे। According to Economist Intelligence Unit, the most expensive places in the world to live are New York City and Singapore. ये दो सिटीज़ सबसे महंगी सिटी हैं इस विश्व की। इन्होंने टॉप किया है according to the list of world wide cost of living index. ठीक है, और इसकी नेक्स्ट लिस्ट में पहली लिस्ट में कौन शामिल था? टेल अवीव शामिल था। और फॉलोड किसके द्वारा करा गया है इसे? हांगकांग एंड लॉस एंजलिस के द्वारा किया गया है। Next question, question where was the Divya Kala Mela to 2022 organised? Divya Kala Mela 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर न्यू दिल्ली में किया गया है। दिव्य कला मेला सेकेंड टू सेवन दिसंबर तक मनाया जाएगा इसे, और स्वामी विवेकानंद रोड पे नियर नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टैचू के पास इसे मनाया जा रहा है। कहाँ पर? इंडिया गेट के पास। Question, which edition of European Union Indian competition was organised on 5 December 2022? 5 दिसंबर 2022 को यूरोपियन यूनियन इंडियन इंडिया प्रतियोगिता का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? आंसर 5 दिसंबर। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेंगे। फिफ्थ यूरोपियन एडिशन ये परफॉर्म किया गया था और किसके द्वारा? संगीता वर्मा जी के द्वारा, जो कि एक्टिंग चेयरपर्सन हैं किसकी? सीसीआई की, एंड मिस्टर सीपू नुर्मी डेप्यूटी, जो कि डेप्यूटी हेड ऑफ डेलीगेशन हैं किसके? ईयू के, दैट इज़ यूरोपियन यूनियन के, to India and Bhutan. The schedule was 5 December to 7 December 2022। 5 दिसंबर से 7 दिसंबर तक इसे मनाया गया था। अब आते हैं अपने question of the day. Guys, ये वीडियो आपको थोड़ा भी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें और सपोर्ट करें हमारे चैनल को। अब आते हैं अपने टेस्ट पे। Which is the most expensive city in the world? कौन सी दुनिया की सबसे महंगा शहर है? आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Please do like, share and subscribe Towards Success for more informative videos. Thank you.